रूसी सेना को यूक्रेन के एक बड़े और मजबूत सैन्य ठिकाने की खबर मिली और फिर कुछ ही देर में रूस का के ए फिफ्टी टू लड़ाकू हेलिकॉप्टर एक्शन के लिए तैयार हो गया रूस के रक्शामंत्राले ने इस मिलिटरी ओपरेशन का एक विडियो जारी किया है जिसमें के ए फिफ्टी टू के पाइलेट इस हेलिकॉप्टर को हतियारों और मिसाइलों से लैस करते दिखाई दे रहे हैं और फिर कुछ ही सेकंड में ये हेलिकॉप्टर अपने टार्गेट की तरफ उडान भरता दिखाई देता है विडियो में देखा जा सकता है कि किस तरह रूसी सेना के पाइलेटों ने Armed Forces of Ukraine यानि AFU इकाईयों के मजबूत गढ़ों पर मिसाइल ने दागी रूसी रक्षा मंत्राले ने जानकारी दी है कि इस जंगी कार रवाई के नतीजे में AFU कमांड पोस्ट और उनका सुरक्षा कवच पूरी तरह से नश्ट हो गए हैं लेकिन हम इस वीडियो की पुष्टी नहीं कर सकते क्योंकि रूसी रक्षा मंत्राले ने इस मिलिटरी ओपरेशन को लेकर ये जानकारी नहीं दी है कि ये एक्षन कब और कहां लिया गया है यूक्रेन में रूस के स्पेशल मिलिटरी ओपरेशन के दौरान सेना के लड़ाकू हेलिकॉप्टर के चालक दल यूक्रेन के सशस्त्र बनों के बखतर बंदवाहनों और सैन्य ठिकानों का सफाया करने के लिए लगातार एक्षन में हैं के ए फिफ्टी टू हेलिकॉप्टर हवाई हमलों को अंजाम देने के अलावा सैन्य काफिलों को एसकॉट करने हवाई सैनिकों और सैन्य कारगों को पहुचाने के साथ ही हवाई सहायता मुहया कराने के काम में भी रूस के लिए काफी मददगार साबित हो रहे हैं इस खबर पर अपनी राय हमें जरूर बताएं, बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहें, TV9 भारत वर्ष, डिजिटल